सर, आप हमारे दर्शकों को बताइए कि अगर कोई कपल्स IVF के प्लान कर रहा है तो उसे क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए, उन्हें किस तरह से अपने आप को तैयार करना चाहिए और कैसे समझना चाहिए कि अब जो है IVF का सही सहारा लेना पड़ेगा?
वो पेशेंट्स जो आता है IVF का एडवाइस तो डॉक्टर ही यूजुअली करता है। जब अगर प्रेगनेंसी नहीं हो पा रही हो दवाओं से या कोई कंडीशन ऐसा हो जैसे कि दोनों ट्यूब्स बिल्कुल ब्लॉक्ड हो, इस टाइप का कोई कंडीशन है, ओवेरियन फेलियर हो, तो हम लोग को IVF की ज़रूरत पड़ती है अलग अलग कंडीशन से। तो बहुत सारे कंडीशंस होते हैं और पीसीओडी है, एंडोमेट्रियोसिस जैसी बीमारी है, तो ये सब अनएक्सप्लेन्ड infertility है और उसमें आईयूआई फेल कर गया हो, तो तमाम ऐसे रीजंस होते हैं जिसके चलते IVF किया जाता है। IVF का एडवाइस अब दिया तो जाता है, लेकिन अलग अलग डॉक्टर्स का अलग अलग मापदंड होता है कि वो कब IVF के लिए एडवाइस दें। कोई कपल आता है जो कि केवल एक शादी के छः ही महीना हुए हैं और वो तुरंत वो बोलता है कि हमको IVF कर दीजिए, तो बहुत सारे प्रचार और दुष्प्रचार भी कभी-कभी हो जाता है जिसके चलते पेशेंट्स को पता नहीं रहता है। वो अब बांझपन का मतलब समझ लेते हैं कि बांझपन का मतलब सीधे IVF है, जबकि फैक्ट ये है कि बांझपन के अधिकतर मरीज़ जो हैं वो साधारण दवाओं से या लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन से ही ठीक हो सकते हैं और कुछ ही लोग ऐसे होते हैं जिनको कि IVF की ज़रूरत पड़ती है, हार्डली पाँच या दस परसेंट लोगों को। तो ये जानना जरूरी है कि हड़बड़ाए नहीं, पहले ये जान लें, अगर ज़रूरत हो सेकंड ओपिनियन भी ले लें किसी डॉक्टर से कि कोई डॉक्टर अगर एडवाइस किया हो IVF के लिए तो एक्चुअली आपको तुरंत IVF करवाना है या IVF के अलावा भी और ट्रीटमेंट्स है जिसका मदद आप ले सकते हैं। तो ये अलग-अलग डॉक्टर्स का मैंने बताया, कोई डॉक्टर छः साइकिल तक भी आईयूआई ट्राई करते हैं, कोई डॉक्टर का मापदंड है कि नहीं पैंतीस साल के बाद में बिल्कुल अगर IVF करना है तो एक डोनर ही इसे करना है। तो आप इसके बारे में अपने कंडीशंस के बारे में जानकारी लें, सेकंड ओपिनियन दूसरे डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं, जिसे तीसरे डॉक्टर से भी ले सकते हैं, ताकि आपको अपने कंडीशन के बारे में पता चल जाए और ट्रीटमेंट ऑप्शंस के बारे में पता चल जाए। अधिकतर डॉक्टर्स ही आपको सलाह देंगे कि प्री IVF क्या-क्या करना है। उसमें बहुत सारे जांच की जाती है, खून की जांच, बच्चेदानी की जांच, ये देखने के लिए कि किसी तरह का कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। वो सब प्रॉब्लम अगर रहता है तो वो डॉक्टर का काम रहता है ठीक करना, जैसे कि शुगर किसी का लेवल गड़बड़ हो, किसी का थायराइड लेवल गड़बड़ हो, किसी का हीमोग्लोबिन कम हो या जॉन्डिस टाइप का कोई कंडीशन हो, तो ये सब कंडीशंस को पहले डॉक्टर सब मरीज में हम लोग पहले जांच कर लेते हैं और जांच करने के बाद अगर कोई तरह की गड़बड़ी आती है तो पहले उसको ठीक कर लिया जाता है। जैसे ब्लड प्रेशर की समस्या है, कोई इस तरह का कोई दूसरा बॉडी में अगर प्रॉब्लम है तो हम लोग एडवाइस करते हैं कि पहले उसको ट्रीट करा ले, उसके बाद IVF में जाए, क्योंकि IVF करने के दौरान और अगर उससे प्रेगनेंसी हो जाता है तो फिर बाद में अगर कोई दूसरी बीमारी का ट्रीटमेंट करना हो तो थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, चॉइसेस लिमिटेड हो जाता है। तो ये सब अगर कोई बीमारी है, दांत का दर्द है, दांत उखड़वाना है, पाइल्स की समस्या है, तो गॉल ब्लैडर में स्टोन हो, तो ये सब का पहले आप ट्रीटमेंट करा लीजिए, ताकि IVF के ट्रीटमेंट के दौरान भी दवाएं काफ़ी सारी दी जाती हैं और प्रेगनेंसी के दौरान भी चूँकि वो हाई रिस्क प्रेगनेंसी होता है तो इसमें हम लोग को साथ साथ में और सारी दवाएँ जो अगर चल रही हैं जो कि पहले से भी हम लोग ट्रीट कर सकते हैं, उसको काम पहले उसका पूरा कर लिया जाता है।
इसके अलावा खुद ध्यान देना चाहिए, कोई अगर ओवरवेट अगर है पुरुष या महिला तो वेट कंट्रोल करके करने पे चांसेस बेटर रहता है प्रेगनेंसी होने का। कोई क्रॉनिक इन्फेक्शन है उसको पहले ठीक कर लेना है। लाइफस्टाइल हेल्दी रखना चाहिए, मॉर्निंग वॉक करना, बैलेंस डाइट लेना, किसी तरह स्मोकिंग या अल्कोहल का अगर किसी को लत लगा हुआ हो तो बिल्कुल उसको छोड़ देना चाहिए, इसलिए कि उससे प्रेगनेंसी रेट्स में काफ़ी अफेक्टेड होता है। तो हेल्दी लाइफस्टाइल रखना, स्ट्रेस फ्री रहना, ये सब मदद करता है हमारे बॉडी को IVF में बाद में सफलता मिलने के लिए। कुछ कुछ और स्पेशल टेस्ट होते हैं, जैसे रूबेला का है। रूबेला के लिए हम लोग पहले ही टेस्ट कर लेते हैं। ये एक तरह का वायरस होता है जो कि अगर प्रेगनेंसी में पहली बार किसी को लगे संक्रमण हो तो उससे बच्चा खराब हो सकता है। तो रूबेला के लिए भी हम लोग जांच एंटीबॉडी का कर लेते हैं पहले ही, और अगर उसमें निगेटिव निकलता है तो हम लोग रूबेला का वैक्सीन दे देते हैं और एक महीना के बाद फिर ट्रीटमेंट करते हैं। इसी तरह आजकल जितने भी कॉमन इन्फेक्शन है, कोविड का इन्फेक्शन है, ये सब के लिए भी पहले से इम्यूनाइजेशन हो जाना अच्छा रहता है। हेपेटाइटिस का इम्यूनाइजेशन हो जाना अच्छा रहता है। तो इस तरह से काफ़ी सारी प्रक्रियाएं ऐसे कर सकते हैं। उसके अलावा यूट्रस में अगर कोई प्रॉब्लम है, पॉलिप है, छोटा मस्सा जैसा चीज़ होता है, फाइब्रॉइड्स होता है, तो इसको हटवा लेना चाहिए। अगर फाइब्रॉइड का साइज़ बहुत छोटा हो, चार सेंटीमीटर से छोटा, और जहाँ यूट्रस का कैविटी होता है उसमें वो नहीं वो आ रहा हो, तब उसको हम लोग छोड़ के भी IVF कर सकते हैं। इसके अलावा सिस्ट वगैरह की समस्या अगर हो तो अच्छा रहता है कि पहले सिस्ट वगैरह हटा लिया जाए, नहीं तो बाद में प्रेगनेंसी जब IVF के प्रोसेस के दौरान उसमें कॉम्प्लिकेशंस होने का डर रहता है। तो कुछ तो प्रिकॉशंस ऐसे हैं जो कि खुद डॉक्टर ही आपके लिए लेते हैं, और बाकी प्रिकॉशंस आपको अपना लाइफस्टाइल हेल्दी रखना है। इन सबसे प्रेगनेंसी का चांसेस IVF के द्वारा बेटर हो जाता है।